अपको बताने वाले हैं कि उस रबर को आपको कैसे साफ करना है किस तरीके से आप उसे किन ट्रिक्स को आजमा के साफ करें जिससे वह पहले से नए जैसा चमकने लगेगा तो दोस्तों फ्रिज के दर्वाजे में लगे रबड को साफ करने के लिए से बाहर निकालना जरूरी होता है इसके लिए फ्रिज के दर्वाजे को टाइट पकड़े और फिर रबड को एक कॉर्नर से पकड़कर बाहर निकालने इसे आराम से आसानी से खीच कर बाहर निकाल सकते हैं, इसके बाद साफ करने के लिए आसानी से वापस भी लगा सकते हैं, एक तरीका तो है बेकिंग सोडा से फ्रेज के रबर को साफ करने का, इसके लिए आपको एक कप पानी में आधा चम्मच बेकिंग सोडा मिलाकर एक लिक्विड तैयार कर लें और फिर इस लिक्विट से रबर को साफ करें इसके लिए आप कपड़े या फिर ब्रश कुछ भी चीज का इस्तमाल कर सकते हैं साफ करने के बाद रबर को फिर से पानी से साफ पानी से दो लेना है और जब सूख जाए तो उसे वापस फ्रीज में लगा देना है है जो दूसरा तरीका है वो हो विनेगर यानी सिर्का फ्रीज के दरवाजे में करने को लगे आफ्रोको अगर लंबे शू तक नहीं साफ करने पर गंधी के दिर सिर्के को पानी में मिला कर या फिर डायरेक्ट कपड़े य rigorous की М बश्ते साफ कर सकते हैं और अगें उसको साफ करने के बाद आपको साफ पानी से दो कर सुखा कर वापस लगा देना है इसके साथ तीसरा तरीका है डिटर्जेंट जिससे भी आप डिटर्जेंट से भी रबड की गंदगी दूर कर सकते हैं इसके लिए एक कप पानी में एक चमस डिटरजन डाल कर स्ट्रॉंग गोल तयार करें और कपड़े को गीला कर रबड की सफाई करें अगर रबड के उपर ज़्यादा गंदगी लगी हो तो आप गरम पानी का इस्तमाल कर लीजिए उससे और जल्दी और अच्छे से साफ हो जाएगा इसके बाद अच्छे से धो लेना है और सुखा कर फ्रिज के दरवाजे में लगा देना है तो दोस्तों ये कुछ ट्रिक्स से तीनिया चार जिनसे आप फ्रिज के रबड को आसानी से साफ कर सकते हैं दोस्तों अगर जानकारी पसंद आई हो तो चैनल को लाइक शेयर और सबस्क्राइब जरूर करें